इस धारावाहिक के एपिसोड संख्या नवासी में हमने चर्चा की थी कि Aurangzeb ने गुरु गोविंद सिंह को समझौते के लिए दक्षिण भारत में आमंत्रित किया था, किंतु जब गुरु गोविंद सिंह दक्षिण में पहुंचे तो उन्हें ज्ञात हुआ कि 3 मार्च 1707 को Aurangzeb की मृत्यु हो गई है। अतः गुरु की Aurangzeb से भेंट नहीं हो सकी। Aurangzeb की मृत्यु के बाद 18 जून 1707 को उसके पुत्र Muazzam Shah एवं आजम शाह के बीच जजाऊ का युद्ध हुआ था। इस लड़ाई में गुरु गोविंद सिंह ने Bahadur shah का साथ दिया था, जिसके कारण Muazzam Shah विजयी रहा। जब Muazzam Shah Bahadur shah के नाम से बादशाह बन गया तो उसने गुरु गोविंद सिंह को Agra बुलवाया। Bahadur shah ने गुरु को एक कीमती सिरोपाव और एक धुकधुकी भेंट की, जिसकी कीमत साठ हजार रुपये थी। बादशाह द्वारा दिए जाने वाले सिरोपाव में एक कीमती चोगा होता था तथा धुकधुकी गर्दन में पहनने का मर्दाना गहना होता था। इस बात की प्रबल संभावना थी कि Bahadur shah तथा गुरु गोविंद सिंह के बीच कोई स्थायी समझौता हो जाएगा। अभी बात चल ही रही थी कि Bahadur shah को अपने भाई Kambaksh के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए दक्षिण भारत की तरफ जाना पड़ा। Bahadur shah ने गुरु गोविंद सिंह से अनुरोध किया कि वे भी उसके साथ चलें। बादशाह के निमंत्रण पर गुरु गोविंद सिंह एक बार फिर दक्षिण भारत के लिए रवाना हो गए। जब सरहिंद के सूबेदार को ज्ञात हुआ कि गुरु गोविंद सिंह Bahadur shah के साथ दक्षिण भारत को जा रहे हैं तो उसने गुरु की हत्या करवाने की योजना बनाई। उसने जमशेद खां तथा वसील बेग नामक दो अफगानों को गुरु गोविंद सिंह की हत्या के लिए नियुक्त किया। जब गुरु गोविंद सिंह का शिविर गोदावरी नदी के तट पर नांदेड़ नामक स्थान पर लगा हुआ था, तब इन अफगानियों ने धोखे से गुरु के शिविर में प्रवेश करके उन पर घातक प्रहार किया, जिससे गुरु बुरी तरह घायल हो गए। गुरु की छाती पर हृदय से ठीक नीचे गहरा घाव लगा, किंतु गुरु ने अपनी कटार निकालकर उसी समय हमलावर का काम तमाम कर दिया। हमलावर के साथी ने भागने का प्रयास किया, किंतु उसे गुरु के अंगरक्षकों ने मार डाला। जब गुरु रोगशैया पर थे तब माधवदास नामक एक 38 वर्षीय बैरागी गुरु के दर्शनों के लिए आया। वह कश्मीर के पुंछ जिले का रहने वाला डोगरा राजपूत था तथा उसके बचपन का नाम लक्ष्मण देव था, किंतु वह वैराग्य धारण करके माधवदास बैरागी बन गया था और नांदेड़ में ही एक आश्रम बनाकर रहता था।
जब उसे ज्ञात हुआ कि कुछ अफगानी मुसलमानों ने गुरु गोविंदसिंह को छुरा मारकर घायल कर दिया है तो वह गुरु से मिलने के लिए उनके शिविर में आया। माधवदास बैरागी ने गुरु गोविंदसिंह के सामने प्रतिज्ञा ली कि वह मुगलों द्वारा की गई गुरुपुत्रों की हत्या का बदला लेगा। गुरु गोविंदसिंह ने उस युवक के भीतर चमक रहे तेज को पहचाना तथा उसे अपना शिष्य बना लिया और उसका नाम गुरु बख्श सिंह रखा। गुरु गोविंदसिंह ने उससे कहा कि वह सिखों के राजनीतिक संघर्ष को जारी रखे। माधवदास बैरागी गुरु गोविंदसिंह की बातों से इतना अधिक प्रभावित हुआ कि उसने स्वयं को गुरु का बंदा कहना आरंभ कर दिया। तब से उसका नाम बंदा बहादुर पड़ गया। गुरु ने बंदा बहादुर को सिखों की सुरक्षा का दायित्व सौंपा तथा अपने पांच मुख्य अनुयायी तथा कुछ अन्य सिख अनुयायी उसके साथ करके उसे Punjab जाने का आदेश दिया। बंदा जब दिल्ली पहुंचा तब उसे समाचार मिला कि 7 अक्टूबर 1708 को गुरु गोविंदसिंह का नांदेड़ में निधन हो गया। गुरु गोविंदसिंह की मृत्यु के साथ ही भारतीय संस्कृति के एक महत्वपूर्ण अध्याय की समाप्ति हो जाती है। भारत भूमि गुरु गोविंदसिंह की सेवाओं के प्रति युगों तक कृतज्ञ रहेगी। उन्होंने चंडी शतक लिखकर अपनी भगवत भक्ति का परिचय दिया तथा गुरु ग्रंथ साहिब को नए सिरे से संकलित करवाकर भारत के महत्वपूर्ण भक्त कवियों की रचनाओं को मानव मात्र के लिए सुलभ करवाया। गुरु गोविंदसिंह ने पिछले गुरुओं के समय से चली आ रही सिख परंपराओं में भी महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। उन्होंने सिखों में गुरु बनाने की प्रथा को समाप्त कर दिया और कहा कि जहां भी पांच सिख एकत्रित होंगे वहां मैं उपस्थित रहूंगा। इस प्रकार उन्होंने सिख संप्रदाय के हितों के बारे में निर्णय करने का अधिकार सिख पंचायत को सौंप दिया। गुरु गोविंदसिंह ने गुरु मानो ग्रंथ परगट गुरु दी देह कहकर सिखों के लिए महान प्रकाश स्तंभ का निर्माण किया। गुरु गोविंदसिंह ने सिखों को पूर्णतः सैनिक समुदाय बनाया और खालसा पंथ तथा खालसा सेना की स्थापना की। उन्होंने जीवन भर मुगलों से संघर्ष किया। बंदा बैरागी ने गुरु गोविंदसिंह के आदेश मानकर सिखों को नेतृत्व प्रदान किया। उसने सिखों को गुरु का संदेश पहुंचाया और मुगलों के अत्याचार के विरुद्ध संघर्ष करने का आह्वान किया। उसने सोनीपत से मुगल अधिकारियों के विरुद्ध सशस्त्र संघर्ष आरंभ किया तथा वहां के मुगल फौजदार को युद्ध में परास्त कर दिया। इसके बाद बंदा बैरागी ने कैथल, समाना, शाहबाद, अंबाला, मुस्तफ़ाबाद, क्यूरी तथा सधौरा पर अधिकार कर लिया। अब बंदा बैरागी ने Punjab क्षेत्र के प्रमुख सूबे सरहिंद पर आक्रमण किया, जहां के फौजदार वजीर खां ने गुरु के दो पुत्रों को दीवार में जिंदा चुनवाया था। इस युद्ध में वजीर खां मारा गया। उसकी अपार संपत्ति बंदा बैरागी के हाथ लगी। बंदा बैरागी ने सरहिंद के 28 परगने अपने अधीन कर लिए। बंदा बैरागी की इन सफलताओं ने उसे अत्यंत लोकप्रिय बना दिया।
मई 1710 में बंदा बैरागी के नेतृत्व में सिखों ने लाहौर एवं दिल्ली के बीच सतलुज नदी के दक्षिण में स्थित Punjab का विशाल क्षेत्र जीत लिया। बंदा बैरागी ने गुरु गोविंद सिंह द्वारा संकल्पित खालसा राज्य की स्थापना की, जिसकी राजधानी लोहगढ़ थी। बंदा बैरागी ने गुरु नानक देव और गुरु गोविंद सिंह के नाम के सिक्के ढलवाए। सिखों द्वारा सरहिंद के सूबेदार वजीर खां को मार दिए जाने से Bahadur shah के कान खड़े हुए। उसने अपने प्रमुख अमीरों को सिखों का दमन करने के लिए Punjab की तरफ रवाना कर दिया तथा स्वयं भी दक्षिण भारत से लौटने पर विशाल सेना लेकर Punjab की तरफ चल पड़ा। दिसंबर 1710 में मुगलों ने बंदा बैरागी के मुख्य केंद्र लोहगढ़ पर अधिकार कर लिया, किंतु बंदा बैरागी वहां से भाग निकला। इससे पहले कि सिख विद्रोह पूर्ण रूप से कुचल दिया जाता, फरवरी 1712 में Bahadur shah की मृत्यु हो गई। इसके बाद बंदा बैरागी ने बिना कोई समय खोए फिर से अपने राज्य के एक बड़े भाग पर अधिकार कर लिया और इसे उत्तर पूर्व तथा पहाड़ी क्षेत्रों की ओर लाहौर एवं अमृतसर की सीमा तक विस्तृत कर लिया। बंदा बैरागी ने सरहिंद क्षेत्र में मुगल अधिकारियों को हटाकर सिख अधिकारियों को नियुक्त किया। इस प्रकार उसने प्रथम सिख राज्य की स्थापना की, किंतु बंदा बहादुर ने स्वयं न तो कोई पदवी धारण की और न कभी दरबार लगाया। उसने सभी कार्य गुरु के नाम से किए। Bahadur shah के बाद मुगलों की गद्दी पर बैठे अल्पकालिक मुगल बादशाह सत्ता के लिए हो रहे खूनी संघर्षों, दक्षिण भारत के विद्रोहों तथा राजपूतों के हमलों से निपटने में लगे रहे और वे सिखों की तरफ ध्यान नहीं दे सके। बंदा बहादुर ने मुगलों की इस कमजोरी का लाभ उठाते हुए Punjab से बाहर निकलकर गंगा यमुना दोआब में सहारनपुर और उसके निकट के क्षेत्रों तक आक्रमण किए। अगली कड़ी में देखिए, लाल किले ने चूड़ामन जाट के सामने घुटने टेक दिए।